हेलो दोस्तों, आज मेरे इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको दिखा रही हूँ एक बहुत ही सुंदर सी जड़ी बूटी। इस वीडियो के माध्यम से इस जड़ी बूटी को पहचान लीजिए, देख लीजिए और इस वीडियो में आज हम इसके गुणों की चर्चा करेंगे, इसके बारे में बात करेंगे, इसके उपयोग के बारे में बात करेंगे। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं इसके अलग-अलग भाषाओं में क्या-क्या इसके नाम हैं। श्रीवर्णिका, भुरुंडी, सितिवार इसका संस्कृत नाम है दोस्तों। में इसको बोलते हैं श्री आरी और सिलवारी भी इसको कहते हैं। मराठी में कुबरू और कोबरा से पहचानते हैं। बंगाली में इसे सुनी साग और कन्नड़ में इसे कुल्लू और दोस्तों लैटिन में इसका नाम है Celosia Argentea. यही इसका नाम वैज्ञानिक नाम भी है दोस्तों। दोस्तों कहीं-कहीं इसे सफ़ेद मुर्गा के नाम से भी जाना जाता है। कोई कोई इसे मयूर शिखा के नाम से भी जानते हैं। लेकिन दोस्तों मयूर शिखा जो दो औषधि होती है वो इसे थोड़ी सी अलग होती है। ये वनस्पति जो होती है सारे देश में हर जगह पर पाई जाती है। आप देख लीजिए, पहचान लीजिए। हो सकता है आपके क्षेत्र में किसी और नाम से जानी जाती होगी। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आपके क्षेत्र में इसे किस नाम से जाना जाता है। दोस्तों ये जो घास है बरसात के समय हर जगह पे उत्पन्न होती है और ये दोस्तों फरवरी मार्च आते ही धीरे-धीरे ख़त्म होने शुरू हो जाती है, नष्ट होने शुरू हो जाती है, समाप्त हो जाती है। तो रेतीले जंगल होते हैं उसमें आपको ये ज़्यादा देखने को मिलती है। और देख लीजिए दोस्तों इसके जो पुष्प हैं बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखते हैं। इसके सफ़ेद और गुलाबी झुमकों वालों में जो पुष्प लगते हैं दोस्तों देख लीजिए। दोस्तों इसकी सबसे बड़ी पहचान जो है वो इसके पुष्प ही हैं। इसके पुष्प यानी कि फूलों की सुंदरता की वजह से ही वाटिका में लोग लगाते भी हैं। खेतों में या पतवार, खरपतवार के रूप में भी उत्पन्न हो जाती है। इसके पत्ते देख लीजिए लंबे लंबे और इस तरीके से मुलायम मुलायम होते हैं। तो इसके पत्तों की सब्जी भी बनाई जाती है जो बड़ी ही टेस्टी और बड़ी ही स्वादिष्ट होती है दोस्तों। इसके झुमकों में से कुछ इस तरीके से काले काले छोटे छोटे बीज निकलते हैं। तो मेरे इस पौधे में इस तरीके से झुमकों में बीज निकले हुए हैं। जो बीज होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा ताकतवर और पौष्टिक भी होते हैं। दोस्तों इसके जो बीज होते हैं वो पंसारी की दुकान पे भी मिलते हैं।
इसके बीजों को सिलवारी के नाम से भी जाना जाता है। सिलवारी के नाम से आप कहेंगे तो आपको इसके बीज मिल जाएंगे और आपको इस नाम से लेने पर आपको इसे कोई भी आपको इसके बीज दे देगा। और दोस्तों, इसका जो गुणधर्म होता है वो मूत्र के रूप में होता है और आयुर्वेदिक के अनुसार दोस्तों इसके जो गुणधर्म हैं वो शीतल को बढ़ाने वाला और बुद्धिवर्धक होती है। इसके अलावा दोस्तों ये हमारे शरीर में तीनों दोषों का नाश करती है और प्रमेह नाश का दोष, भ्रम और ज्वर का नाश करती है। यह सिरियारी पचने में हल्की, वीर्य को बढ़ाने वाली और रसायन होती है। जैसा कि हमने बताया, इसका गुण जो होता है वो मूत्राशन होता है और साथ ही शीतल और रुचिकर होता है। इसीलिए दोस्तों जो मूत्राशय या मूत्रण के जो रोग होते हैं उसमें बड़ी ही या लाभकारी होती है। तो चलिए आइए दोस्तों जानते हैं कि इसका आयुर्वेदिक उपाय और उपयोग कैसे करना है। तो आइए चलिए जानते हैं इसके उपयोग और गुण। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दें, क्योंकि आपके लाइक से हमें कोई पैसे नहीं मिलते बल्कि हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है और हमें और भी अच्छे अच्छे आयुर्वेदिक गुणों वाली औषधि आपके लिए लाने का मन करने लगता है और मैं ढूंढ ढूंढ कर आपके लिए लेकर आती हूँ। जल्दी से एक लाइक कर दें और चलिए आगे बढ़ते हैं कि इसका उपयोग कैसे करना है दोस्तों। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके खूब सारे बहुत सारे फूल लेकर घर आना है और फूल लाने के बाद आपको इनको हाथों से मसल देना है। आप जैसे ही इन्हें हाथ से मसलेंगे इनके बीज बाहर निकल आएंगे और बहुत ही आसानी से आप हाथों से ही मसलें और इनके बीज बाहर ही निकल आएंगे। कुछ बीज आपको नरम नरम दिखेंगे, उन्हें आप धूप में नहीं छाया में सुखाएंगे और छाया में सुखाने के बाद आप उसका पाउडर बना के रख लेंगे और इसको मिश्री के साथ बना करके रख लें और करीब रोज़ाना आप इसका और इसे मिश्री के साथ जब आप भर के रखेंगे और आप ध्यान दीजिएगा कि कभी जब नरम बीज दिखें तभी इनको छाया में सुखाएं और पाउडर बना लें। अगर सख्त बीज हैं, सूखे हैं तो आप इनका पाउडर डायरेक्ट ही बना सकते हैं, लेकिन नरम है तो फिर छाया में सुखाएं, पाउडर बनाएं और मिश्री के साथ एक डब्बे में पीस करके इन्हें रख दें और रोज़ाना गाय के दूध के साथ पाँच ग्राम इस पाउडर का रोज़ रात में सेवन करना है आपको। ऐसा करने से आपके मूत्र कूच यानी कि मूत्र संबंधी जो रोग होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। तो उन जिन लोगों को मूत्राशय से जुड़ी कोई भी समस्या है या मूत्र रुक रुक के आता है या पेशाब में कोई जलन या प्रॉब्लम है या कभी कभी डिप्रेशन की प्रॉब्लम हो जाती और डिप्रेशन की प्रॉब्लम को लेकर भी बहुत सारे लोग नीचे कमेंट करते हैं तो उनके लिए भी ये बहुत गुणकारी, बहुत लाभकारी औषधि है। इसके साथ ही जिन लोगों को गोखरू हो जाता है, गोखरू पर मैंने एक वीडियो आगे बना रखी हुई है। इसके साथ ही ये औषधि भी उसमें उपयोग आती है और साथ ही साथ ये कई बीमारियों के लिए, कई बीमारियों के लिए औषधि रूप में बहुत ही गुणकारी, बहुत ही लाभकारी है। अगर आपको मूत्र संबंधी बहुत ही भयंकर रोग हैं, बहुत ही ज़्यादा बीमारी आपकी बढ़ी हुई है तो दिन में करीब आप तीन से चार बार इसके बीजों का चूर्ण गर्म गुनगुने पानी के साथ लें। एक कप पानी के साथ आप इसे लें, आपको बहुत ही जल्दी फ़ायदा हो जाएगा। छोटी मोटी पथरी अगर आपके गुर्दे में है तो उसको भी मिटाने में ये बहुत ही जल्दी से काम करता है। अगर आपको पथरी की शिकायत है तो इसको दूध के साथ ना लेकर इसका सेवन पानी के साथ करें, बहुत ही जल्दी लाभ मिलेगा। अगर आप इसके बीज को दूध या पानी के साथ नहीं लेके छाछ के साथ भी लेते हैं तो भी ये आपकी मूत्र संबंधी बीमारियों को ख़त्म करता है। साथ ही आपकी वो बीमारी जैसे कफ की बीमारी होती है उसे भी ख़त्म कर देता है। दोस्तों, यह औषधि डायबिटीज़ में भी काफ़ी ज़्यादा लाभदायक है। इसका सेवन आपको हफ्ते दस दिन करने से लगातार खाली पेट सुबह के टाइम इसके बीजों का पाउडर का सेवन करने से आप देखेंगे आपकी डायबिटीज़ भी काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाती है। दोस्तों, इसकी ये जो शिलावाटिका है, इसके जो पाउडर है, इसका ये शीतल होने के कारण, इसका गुण शीतल होने के कारण ये स्त्री रोग में भी काफ़ी ज़्यादा लाभदायक है। इसको उबाल के इसका काढ़ा, इसके बीजों का काढ़ा बना करके उसका भी लगातार सेवन करने से श्वेत प्रदर जो होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होती है स्त्री रोग में। इसके साथ ही आप इसको फूलों को पीस करके इसका भी काढ़ा बनाकर अगर सेवन करते हैं तो भी जो औरतों को सफ़ेद पानी की परेशानी होती है, श्वेत प्रद की परेशानी होती है, उसमें बहुत ही जल्दी लाभ मिलता है। इतना ही नहीं दोस्तों, महिलाओं की रक्तचाप जो होता है, रक्त संबंधी प्रॉब्लम है, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा रक्तप्रद में भी लाभ मिलता है। इसके साथ ही नए और कोमल पत्तों को भी इसका साग बना के खाने से भी बहुत ही ज़्यादा दोस्तों इसमें लाभ मिलता है। दोस्तों, यह वनस्पति जोड़ों के दर्द में भी काफ़ी हद तक लाभदायक होती है। इसके इसके पूरे पूरे पंचांग को पीस लें। पंचांग मतलब जड़, पत्ती, तना, पत्तियाँ, पौधे, इसके जो भी पूरे पांच तत्व हैं इनको निकालें और फूल, इन सारी चीज़ों को अच्छे से पीस लें। उसको पीस लें और पीसने के बाद तिल के तेल में पकाएं। तब तक पकाएं जब तक तेल काला ना पड़ जाए, इसका मॉइस्चराइज़र उड़ ना जाए। तब तक इसे पकाएं। उसके बाद इसे कंटेनर में, एयर टाइट कंटेनर में रखें और उससे अपने घुटनों की मालिश करें। आपका कहीं भी जोड़ों का दर्द हो, कलाई पे, गले पे या रीढ़ की हड्डी में, स्पाइनल में कहीं पर भी आपके दर्द हो रहा है तो वहाँ पर इससे मालिश करें। जहाँ भी हड्डियों का जोड़ है वहाँ पे मालिश करने से इससे आपको दर्द में बड़ी जल्दी राहत मिलता है, दर्द को ये ठीक कर देता है। इसके साथ ही यह औषधि मुख रोग यानी कि मुख संबंधी, मुंह संबंधी जो रोग होते हैं, मुंह संबंधी, उनको भी बहुत ही जल्दी से ठीक करता है। इसका पंचांग बना करके, क्वाथ बना करके आप इसके पानी से अगर कुल्ला करते हैं तो आपके मुख संबंधी, मुंह संबंधी जो रोग हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। जैसे मुंह से बदबू आना या मुंह में छाले पड़ जाना इत्यादि। दोस्तों, आयुर्वेदिक में इस औषधि को वाजीकारक औषधि के रूप में शामिल किया गया है। अब ये वाजीकारक औषधि कौन सी होती है? आज वाजीकारक औषधि होती है जो पौरुष शक्ति को, पुरुष शक्ति को बढ़ाती है, यानी कि प्रजनन से रिलेटेड संबंधी जो भी समस्याएं होती हैं उसे दूर करती है। तो अगर आपको धातु की संबंधित समस्या है या प्रलय की समस्या है, धातु की समस्या है या धातु पतला है, धातु संबंधी समस्या है, या फिर आपको श्वेत पतन की समस्या है या शीघ्र पतन की समस्या है आपको, या फिर आपको स्वप्न दोष की समस्या है, आप इसका प्रयोग कर सकते हैं दोस्तों। कैसे करना है इसका प्रयोग दोस्तों? इसके कोमल पत्तों का साग बनाकर रोज़ाना खाने से करीब 10 से 15 दिन, और इसके साथ ही साथ इसके बीजों को फाँक बना के फाँक लेने से, या फिर आप इसको जो है उसके ऊपर से एक गिलास गाय का दूध पीने, पी लेने से अंदरूनी जो समस्याएं होती हैं, अंदरूनी जो रोग होते हैं वो मिट जाते हैं और शरीर की कमजोरी भी दूर हो जाती है। यह प्रयोग लगभग 15 दिन से लेके एक महीने तक लगातार किया जा सकता है और इसका सेवन आपको 10-10 ग्राम की ही मात्रा में करना है। इसके साथ ही अगर आप इसके बीजों का चूर्ण बना लेते हैं और 10 ग्राम की मात्रा में ले लेते हैं, गुनगुने पानी के साथ लेते हैं, तो इसके साथ ही आपको ज्वर यानी कि बुखार, फीवर भी उतर जाता है। दोस्तों, ये रही आज की वीडियो और ऐसी कई वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं और ये वीडियो हम आपके लिए ही लाए थे। तो आपने ये वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।